हाय दोस्तों, मैं आपका दोस्त Abdul Kurad. तो दोस्तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये Massey Ferguson 1035 Di। तो दोस्तों हम पे हमारे काफ़ी किसान भाइयों का कमेंट आता है कि अब्दुल भाई हमारे ट्रैक्टर के डीजल पंप का पुराना ऑयल हमें चेंज करना है और उसमें हमें नया ऑयल डालना है, तो हम इसको कैसे चेंज कर सकते हैं और उसमें हम नया ऑयल कैसे डाल सकते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं इस जगह से हमें नया ऑयल डालना होता है, ठीक है, और उसमें जो पुराना ऑयल है इसको हमें निकालना है, तो कैसे निकालें। तो आप वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखना, मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से दिखाऊंगा कि इसमें से पुराना ऑयल कैसे निकालते हैं और उसमें नया ऑयल कैसे डाला जाता है। दोस्तों ये वीडियो छोटा है लेकिन उसमें जानकारी काफ़ी है, तो आप वीडियो को एंड तक देखना। तो चलो मैं इसको कहाँ से इसका पुराना ऑयल निकालते हैं वो आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों हमें सबसे पहले यहाँ से ये वाला इसका एक्सीलेटर लीवर को निकाल लेना है कुछ इस तरह से, और ये कॉटन निकालने के बाद हमें चाहिएगा 10 नंबर का बॉक्स पैनर। जी हाँ दोस्तों, 10 नंबर का बॉक्स पैनर जो ये रहा, और यहाँ पे देख सकते हैं 10 नंबर के 4 बोल्ट लगे हैं। यहाँ से हमें ये चारों बोल्टों को खोल लेना है और इस तरह से ये 10 नंबर के बॉक्स पैनर से बआसानी से ये चारों बोल्ट खुल जाने के बाद ये प्लेट को हमें निकाल लेना है। जैसे हम ये प्लेट को यहाँ से निकालेंगे दोस्तों, यहाँ से उसका पुराना ऑयल, जितना भी उसमें ऑयल है पुराना, वो निकल जाएगा। तो आपको ये हर सर्विस के दौरान करना होता है, बहुत से लोग इसको नज़रअंदाज करते हैं। तो इस तरह से हमें इसका ये चारों बोल्ट खोल लेने के बाद पुराने ऑयल को यहाँ से निकालना होता है। तो देख सकते हैं हमने इसके 2 बोल्ट निकाल लिए हैं। तो जल्दी से अभी हम इसका बाकी बचा बोल्ट 2 हमने निकाला, और इसके बाद इस तरह से हमें एक कढ़ाई को नीचे की ओर रखना है ताकि इसमें से जो पुराना ऑयल निकले वो नीचे ना गिर जाए। तो देख सकते हैं दोस्तों हमने इसके चारों बोल्ट जैसे खोले, यहाँ से पूरा ऑयल निकल गया। तो इस तरह से हमें ये पुराना ऑयल को यहाँ से निकाल लेना है। और हाँ दोस्तों, ये डीजल पंप में आप अगर रेगुलर ऑयल डालते हो हर सर्विस के दौरान और 250 घंटे की सर्विस के बीच में आपको इसमें एक या दो मरतबा उसमें ऑयल डालना होता है उसके ज़रूरत के मुताबिक। अगर आप रेगुलर डालते हो तो उसमें इतना जल्दी ऑयल ख़राब नहीं होता है। तो आपने देखा इस तरह से ये प्लेट खोलने के बाद यहाँ से पुराना ऑयल, सारा का सारा पुराना ऑयल हमें इस तरह से बाहर निकाल लेना है। और दोस्तों इसको हर सर्विस के दौरान हमें इसमें ऑयल को चेंज करना होता है और 250 घंटे की सर्विस के बीच में आपको उसमें ऑयल को टॉपअप करना होता है।
जैसे कि इसमें 50 ग्राम या 100 ग्राम जितना भी उसमें जाए हमें उसमें डालना है। तो आप वीडियो को अंत तक देखना, मैं उसका ऑयल कहाँ तक हमें डालना है वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो दोस्तों अभी हमारा सारा ऑयल निकल चुका है। तो इसके बाद हमें इस तरह से यहाँ से जो भी धूल मट्टी लगा है इसको अच्छे से कॉटन की मदद से साफ़ कर लेना है, कुछ इस तरह से। और उसका प्लेट जो हमने निकाला इसको भी साफ करने के बाद देख सकते हैं ये जो टॉप लिखा हुआ हिस्सा हमें ऊपर की ओर रखते हुए प्लेट को फिट करना है। और जैसे हमने खोला इसी तरह से इसका चारों बोल्ट हमें फिटिंग कर लेना है। तो देखा दोस्तों ये बहुत आसान है। ये वीडियो दिखने में बिल्कुल छोटा है लेकिन उसमें जानकारी काफ़ी बड़ी है, क्योंकि दोस्तों अगर आप समय रहते उसके ऑयल को चेंज नहीं करते या उसमें टॉपअप नहीं करते तो हो सकता है कभी ऑयल ना होने की वजह से आपको बड़ी लागत का सामना करना पड़ सकता है। क्योंकि ये 100 या 150 रुपये का ऑयल आपने नज़रअंदाज किया तो कभी-कभी क्या होता है दोस्तों, लॉन्ग टाइम चलने के बाद उसका डीजल पंप ख़राब हो जाता है और उसमें दस हज़ार, बारह हज़ार, पंद्रह हज़ार तक की लागत आ जाती है। तो देखा दोस्तों अभी हमने इसका ये प्लेट अच्छे से फिटिंग कर लिया है। तो यहाँ से अभी हमें इसमें ऑयल डालना है। मैं थोड़ा कैमरा साइड पे कर लूँ ताकि आपको अच्छे से दिखाई दे। तो मैं कैमरा को थोड़ा एडजस्ट कर लेता हूँ। तो ये जो ऑयल कैप है उसको खोलने के लिए दोस्तों हमें चौदह नंबर का फिक्स पैनर चाहिए होगा। तो यहाँ से हमें इस तरह से ये चौदह नंबर के फिक्स पैनर से ये कैप को खोल लेना है और इसके बाद हमें यहाँ से इसमें ऑयल डालना है। और हाँ दोस्तों, हमें डीजल पंप में वही ऑयल डालना है जो हम इंजन में यूज़ करते हैं, जैसे कि पंद्रह डब्ल्यू चालीस या बीस डब्ल्यू चालीस। तो इस तरह से हमें इसमें ऑयल डाल देना है। और हर ढाई सौ घंटे की सर्विस के बीच में, यानी आपकी सर्विस महीने में होती है या दो महीने में होती है, जब तक ढाई सौ घंटे होते हैं ना, उसके बीच में आपको एक या दो मरतबा डीजल पंप में इस तरह से यहाँ से ऑयल को डाल लेना है, उसमें टॉपअप करना है, चाहे फिर उसमें पचास ग्राम जाए या सौ ग्राम जाए। अभी इसमें जाएगा क्योंकि हमने पूरा निकाल दिया है तो उसमें कम से कम पाँच सौ ग्राम ऑयल जाएगा, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, क्योंकि हमने इसका पुराना सारा ऑयल निकाल दिया है। तो अभी हमने इसका ऑयल डाल दिया। तो आपको कहाँ तक डालना है वो मैं आपको दिखाता हूँ। मैं इसका ऑयल कैप लगा लूँ, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि हमको कैसे पता चलेगा कि डीजल पंप का जो ऑयल का गेज है उसका जो नाप है वो बराबर हो गया या नहीं। तो जैसे आप इसमें ऑयल डालोगे उसका गेज हो जाएगा दोस्तों। तो यहाँ पे देख सकते हैं एक ओवरफुल का पाइप लगा हुआ है, ये वाला देख सकते हैं। मैं आपको थोड़ा नज़दीक से दिखाऊं, ये वाला जो पाइप है ना, यहाँ पे बूंद आना शुरू हो जाएगा। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, हमने इसमें 500 ग्राम ऑयल डाला, यहाँ पे बूंद बूंद करके आना शुरू हो गया। इसका मतलब डीजल पंप में ऑयल ठीक इसका जो कंपनी ने नाप दिया है उसके बराबर हो गया है। तो यहाँ तक हमें डालना होता है, देख सकते हैं इस तरह से यहाँ पे बूंद आना शुरू हो जाए, हमें ऑयल डालना बंद कर देना है। तो शायद आप समझ गए। तो अभी हमें इसके बाद जल्दी से ये वाला इसका जो एक्सीटर लीवर हमने निकाला उसको फिट कर लेना है, हमारा काम फिनिश हो गया। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये मेरी छोटी सी जानकारी बहुत पसंद आई होगी। और हाँ दोस्तों, अगर आपको पसंद आई है तो ज़्यादा से ज़्यादा हमारे और किसान भाइयों में भी शेयर करें, ताकि उनके ट्रैक्टर में कभी उनको ऑयल चेंज करना है तो इस तरह से ये कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो पसंद आया तो इसको लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। हम जल्दी मिलेंगे ऐसे ही कोई वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।